तो आज के वारी इस online classes में हम डेटा ताइप की अगली डेटाइप पर रहे हमने इससे पहले हमने आपको डेटा स्टोरीज होता है हमारा वह हमने आपको आपको अप्जेक्ट स्टोरीज इसमें एक्जाम पर हम आपको जादा नहीं देर पाएंगे क्योंकि यह आपके अगली तो आगे classes से लिंक है विरेबल्स का अभी चल रहा है थो हम एवर विजब करते हैं सबसे पर हमना जाहेंगा रेंज की हम बात करेंगे रेंज की हम जिफाइन कर सकते हैं एक रेंज को भी दिफाइन कर सकते हैं जैसे कि मैं आपको यह मताना चाहूंगा प्जेक्ट में तो यहां पर हम कर देते हैं dim r as a range, मालिक जी हमने ले लिया r as a range अब range में जो भी हम करना चाहें वो हम यहां पर कर सकते हैं तो इसका use क्यों होता है तो चलिए इसके बारे में आपको हम आगों बताता है जिससे कि हमारे पास आपको यान होगा हमने आपको dynamic range बताया था dynamic selection मताया था आपको किसी भी data select करने के जिए किस प्लगर method इस्तिमार्क किया जाता है तो इसके लिए हमने क्या किया हमने आपने दो variables लिए सबसे पहले dim r, c as a long और हमने c equal to किया range xfd1 dot and accept to left left dot column तो यह हमार लास देता है आप column पता चल गया आप गिलिया से यह हम देते है range xfd1 dot and xfd1 dot dot तिक है? अफ्य हमी हाँ ते करते है range xfd1 dot file a1 type 1 wilt cev ct2 dot ct2 dot ct2 dot कि अच्यवचन आपिया इसे क्वा होता है? तो यह तो selbst होगा? अब मुझे इस सेलेक्शन को कई सारी जगों पर इस्तिमाल करना होता है तो हर जगों पर इस तीन लाइन का कोड़ हमें लिखना ही पड़ेगा क्या तो उससे अच्छा है कि हम क्या रिखते हैं कि दिम्ट आरेज एज़ एक रेंट इक रेंट डिफाइन कर देते हैं और फिर यहां पर करते हैं सेर्ट सेट फैर अपजेक्ट बेस सेट होता है डारेक्ट इक्क्वड हुआ होता है हमने किसे ने कि टिफाईन किया आरेन एक िइलेंग है क्टोमसा तो हमने रेंज दे दिया कि एरेंज है अब मुझे इतने ही भी कुछ करना है बस आरें लिखना आरें डॉर्ट और तो ठीक है अज मैं आपको जिसर आपको अबशेट के अलग रेंज के और डिफेर्ट डिफर्ट फाइल्स के रेंज को लेके आना है उसका साथ शिल्ला है तो बस आप उस अब्जैक को डिफाइन करें और यहां पर असाइंड तो इसमें आपस लिखना नहीं पड़ता है अब जैसे कि एक चीज और में आपको आता हूं कि मुझे मेरा वर्क बूक है बार बार मुझे वर्क बूक हो भी करना पड़ता है तो मैंने हां पर कर दिया डिम डबलू आजे वर्क बूक्स और फिर सेट डबलू इक्वल डू एक्टीव वर्क बूक अब मुझे जहां आपने फाइल के चाहिए वहां पर लिख में डबलू डॉट मैंने माले मैसेज में मुझे नाम चाहिए एक्टीव वर्क बूक्स डबलू डॉट नेव अगया बुक वर्क अब एक्टीव वर्क बूक में कुछ भी काम करना है तो मैं जस्ट डबलू को लेकी चलना है ठीक है ओक्टीव बूटिव कि वर्क अबड़े और अब वह ऐगया तो बहुत ऑलभे इस यह क्टीव करना है कि यह अंज करना है उसरी डेटा स्टोर हो सकता है उन्हीं प्रचेज कर सकते हैं लेकिन गारी हो गई परचेज कर सकते हैं लेकिन जमीन आप परचेज तो नहीं करते हैं जमीन तो ट्रांस्टर होती है ना सर्थ अब जमीन को परचेज करके थेलें भरके त्मी ले आते हैं उसी तरीके से रेंज जो है या बर्ग्भुक है या शीप से वो जो है सर्द असाइन होता है श्टोर नहीं होता है श्टोर असाइन दो चीजिए मतलब ही कि हमने यहां पर रेंज जो एडिया लिया हुए न सर्थ इसकी पूरी इंफरमेशन को आलन पे इस्टोर कर दिया है समझे है इसका डेटा नहीं आया हुआ है इसका रेंज आया हुआ है डेटा जो रेंज पर होगा सुरूगा तो इसलिए यहां पर सेट देरा जो बड़ी है ऐसे यहां पर दिंक एस एज वर्क शीट सेट एस इक्वल टू जो इसीट को देना चाहते है एक्टिव शीट तो जहां यूज करना चाहते हो इस डॉट नेम एस डॉट नेम इक्वल टू मैंने कर दिया इस रहे डेटा तो यह तो आपको अब्जेक्ट हो गया आप आप किसी पंटिकुलर वर्क को को भी डिफाइन कर सकते हैं इस रहे से हमने आप लिख दिया इस्ट दी इक्वल टू शीट दॉट आइड ठीक है और यहां में लिखता हूं बिद्ध दॉट का नेम होना चाहिए और देटा शीट का जो टाइड कलर है अब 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 जैसे कि माने लिख आपको एक काम करना है और काम जो है आप उसके कुछ आपको की आइड करनी है जैसे मैंने आपने लिख दिया कि विद्ध दब्लू को दो खो pattern नें देड़ एकुल टो भर्क और बी जो चीज़े तेना चाहते हैं दे सकते हो ऐसी चार्ट बगड़ा ऐसी पिबंट बगड़ा जो आगे चलके आपको बताऊंगा तो तो डायक्टी असाइड कर सकते हैं यह सर अलो अलो यह सर उपना यह और इसके बाद यह हो गया अब उसके बाद अब एक अबजेक्ट और होता जैसे मुझे अगल अप्लिकेशन खुल नहीं है तो मैं आपको यहां पर लिखूंगा दिम और ओ एस अबजेक्ट और मुझे खुलना है माम लीजिए आउट लोग तो मैं यहां लिखूंगा परकेट सेट ओ एक्वल टू कि एट अबजेक्ट और यहां को जाएगा आउट लोग डॉट अप्लिकेशन अब आप जा हम आपको है को आगी क्लासे बता है अभी आप इसके लिए लेकिन में अप्लिकेशन को करेक्ट करने के लिए वर्लोग क्रेट अबजेक्ट कर इस्त्माइब गाले कि अपन करने के लिए या सब क्रियेट के लिए और जैक्त को हमने एमबेट कि एक्सल में आउट्णू को कि ओपन ही होगा ला कि यह वाओ अउट्ट है कि अपन होगा वंड़ों को एक्सले क्रियेट कर रहा है अब लिंक कर रहा है वद्द उससे तो एक्सल से ही आप मेल गएच सकते हैं एक्सल से ही आप किसी वर फाइल को एडिट कर सकते हैं अब अब यहां पर यह काम अब लिखा है कि क्रियेट आप्जैक्ट आप्लोट आप्लिकेशन आप कि अब लिखा लुख अप्लिकेशन को एक्सल में एंब अब टीन ने नहीं करते हैं अब व्यद्धिक्त यौश्व U object हमारा होता है आपका तीनी चात्रा हे होते हैं पेलना ऑबिजेक्ट मैंने देटांटाइप बता दिया मैंने आपको अब जेक्त उक्त अबजेक्ट बता दिया और तीस्रा जोमारा होता है बरीबल्समें वह होता है आरे आरे के पाली tell चाहिए इंटीजर की ब्रेवल करना है तब क्या करेंगे कि dim a,b,c,d,e,f as a इंटी क्या और या फिर मैं का सक्ताम ति dim a 126 as a यह हमारा a जो फिर में उप्वाले करता हूँ तो मैं यहाँ पे a equal to numbers टोड करूँगा b equal to तो पुरा manual हो जाएगा समझ लिए लिखिए जो array हमने define किया है उसमें हमें लिखना होगा कि a 1 is equal to 30 a तो इसको लोग लूप अग्रमा सानी से डाल सकते हैं क्या सर्थ array क्या करता है कि एक ही एक ही एक ही एक ही कास्ट के अग्मान लिजे आपको हो एक ही कास्ट के कास्ट से यहां पर यह है मतलब की type of variable एक ही कास्ट के कई साधे variables की जरूरत है तो वहां हम एक को ले दे कि मनने की array लेते हैं और कभी कभी क्या होता है कि पूरी की पूरी पूरी टेवल स्टोर करनी है तो इसके लिए यहां पर लेते कि डिव्टी मेरा मेरे पास जो है 1 एक्वोल टू हंड रो और 10 औलन है 1 इक्वोल टू 10 औलन है अर और आगार रे गिवल कोई । अगरड़ करना चाहताः कर दीजिये कास्ट एद्रबार labi variant हो जाएगा इसलिए क्या किया कि दीटी अब यहां पर क्या से स्टोर होगा डीटी दीटी पहला रो पहला कॉलर टीटी पहला रो और दूसरा कॉलर इस एक्वाल टू अपना है ठीक है सर अभी से अरे का इस्तमाल हम आगे क्लास में आपको बताएंगे कैसे डिफाइन होता है कैसे वैलो स्टूर होता है कि समय में आ गया जाइब जी तेजिंदर जी तो अगर हम यहां पर रेंज अगर तो वह भी कर सकते हैं ना जैसे यहां पर डिफीटी कुछ अगरेंज करने तो नहीं नहीं डिटा टाइप बनस अपर बैकर में स्टूर करेंगा ना सर कि इसका यूज हम लोग यूजर फॉर्म में जड़ातर करते हैं जीसे कि मालेज़ें कि पूरी के पूरी एक टेवर को हमें लिस्ट बॉक्स पर डालना है तो हम डिटी यह पहले लेकर आते हैं फिर डिटी से लिस्ट बॉक्स पर ले आते हैं गाला मिद्क टेवल को कि लाने के लिए राइट् आपको बहुत सारे variables से define करने की जरूद महीर पड़ेगी और इसमें loop में भी इसको आसानी से हम use कर लेते हैं कि अगर इस तरह की variable define किया तो हम loop में नहीं इस थावां करें पाएंगे ना पर इस तरह की variable को loop में इसके mark कर लेगे इसको भी आगी हम आपको इस एक्जाम्ट्रों करेंगे और लास्ट जो है ओ है गलोबल बैरेवर गलोबल बैरेवर समझते है क्या है मैंने यहां पर तीन मैक्रो बना है तीटी अब इसमें क्या है कि टीटी में एकल टुटेवाइड प्टीजिए वाइड भाइड है फिर सब यहाँ पे थीटी वाइड है अब यहां पर मैं A equal to A multiply by 90 है और तीसरा सब 22 इसमें विजाएगा A equal to A divide by 5 plus 100 और फिर इसको MSG box में दिखाएगा तो रिजल्ट क्या आएगा यह का सर सर रिजल्ट क्या आएगा Error आएगा तो जीरो को 5 से divide नहीं होगा मतलब कि मैं चाहता हूँ कि हमारी मैं पहली macro run to tt तो इसमें का जो रिजल्ट हो वो इस्टोर हो जाए और इसी रिजल्ट में अगले cell में calculate अगले macro में calculation अगला macro जो रिजल्ट दे वो उसके अगले macro में इसका ही तो दिक्कत क्या होती है कि एक्सल में एक विरेवल एक सब्जेक्ट के लिए होता है अगर हमने एक पे जो भी रिजल्ट ने स्टोर किया उसके इस सब्जेक्ट के लिए कि एज यह हमने आपने कर दिया है तो अब मैंने पहले बारी टीटी मैंक्रो को run किया फिर टीटी वर्ण किया और फिर टीटी टू को आपने कर रहे हैं वहां पर तीन मैंक्रो है पहले मैंक्रो में आपने कर रहे हैं पहले मैंक्रो में कि एक करने का तरीका आपके साम में तो हमारा टाइप का टॉपिक यहां पर खतर होता है अगरी टॉपिक हमारी है इस कंडिशन हम इस कंडिशन को डिटेल में पढ़ेंगे आप पर स्कावड़ गिडिया शेयुक्त आप करते हैं इस ओर सबना इस सब्सक्ताइब बहुती है अपर कीजिए सिर्फिय के गाले अधर सकते हरा है यहां सरे भाइस प्राइस कर लेंगे टीकन में होगा सरो हां तुर कोई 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 वो नहीं है ठीकत नहीं सर ओस न किवान सर्थ फंचन बाद में मंदब क्राव गया कपू प्रोगा अए निया है मंदब फंचन में गरा सो आएढ़ा सा आएए आए आए अए जो सीख से उसे हुई हुई